तो आज हम इस video में देखने वाले हैं पासबुक इशू करने के बाद पासबुक का फ्रंट कवर किस प्रकार से प्रिंट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको कस्टमर का अकाउंट सर्च करना है। अकाउंट सर्च करने के लिए आप अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी या मोबाइल नंबर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कस्टमर के डिटेल्स फेच हो गए हैं। आपको राइट हैंड साइड पर कस्टमर का अकाउंट सेलेक्ट करना है। अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्विस रिक्वेस्ट ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सर्विस रिक्वेस्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको पासबुक ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। पासबुक ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे। तो आपको यहाँ पर digital पासबुक और फिजिकल पासबुक ये दो ऑप्शन दिखेंगे। आपको फिजिकल पासबुक पर क्लिक करके नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि आपको फर्स्ट टाइम प्रिंट कवर ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। First time print cover option select करने के बाद आपको पासबुक किट नंबर एंटर करना है। पासबुक किट नंबर आपको पासबुक के बैक साइड पर दिया गया है। आपको बताना चाहूँगा कि पासबुक किट नंबर आपको उसी प्रकार से एंटर करना है जिस प्रकार से आपको पासबुक पर दिया गया है। सही पासबुक नंबर एंटर करने के बाद आपको एक सक्सेसफुल स्क्रीन आ जाएगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको ओटीपी ये वाले आइकॉन पर क्लिक करना है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ओटीपी कस्टमर के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर चला जाएगा। वही ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। सही ओटीपी एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओटीपी मैच होने के बाद आपको पासबुक का कवर पेज आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको प्रिंट ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया। तो अभी इस दिए गए video में आपको इसी प्रकार से पासबुक को प्रिंटर में एंटर करना है। पासबुक को प्रिंटर में रखने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो पासबुक सक्सेसफुली प्रिंट हो चुका है। तो इसी प्रकार से आप अपने कस्टमर का कवर पेज प्रिंटर के द्वारा प्रिंट करा सकते हो। अगर आपका पासबुक कवर पेज अच्छी तरीके से प्रिंट हुआ है तो आप येस पर क्लिक कीजिए। अगर आपका पासबुक पेज अच्छी तरीके से प्रिंट नहीं हुआ है तो आप नो पर क्लिक करके दोबारा इस प्रक्रिया को दोहराइए। कवर पेज प्रिंट करने के बाद अब आप कस्टमर के ट्रांजैक्शन की एंट्रियां पासबुक में दर्ज करा सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये video उपयोगी लगा हो। धन्यवाद।